इस वीच यूरेशन टाइम्स नाम की वेबसाइट ने दावा किया कि सीरिया में अपने बेस पर हमला होने के बाद अमारिका ने वहाँ पर बेहत घाता के 15 लडाकू विमानों को तैनात कर दिया ख़बर के मताबिक इरान के समर्थन वाले चरमपंती लडाकों ने सीरिया में मौझूद अमारिका के एक बड़े बेस पर 23 माच को हमला किया था जिसका बदला लेने के लिए यानि 24 माच को ही अमारिका ने एक बड़ी ऐर स्ट्राइक की थी अमारिका की उस एस्ट्राइक में इरान की समर्थन वाले 16 चरमपंती लडाकों की मौत हुई थी जिसके बाद इरान अमारिका पर बुरी तरह बढ़क गया उसने अमारिका को और भी बड़े हमले की धमकी दे दी क्योंकि अमारिका को अपने लडाकों विमानों पर बहुत भरोसा है उसे इस बात का यकीन है कि जिस जंग में भी उसके F-15 फाइटर जेट उतरेंगे वो दुश्मनों के चखके चुड़ा देंगे और इसलिए उसने इन्हें सीरिया में भी उतार दिया अमारिका के F-15 लडाकों विमान बेहत खतरनाक बमू और मिसालों से लैस है इन लडाकों विमानों के बारे में कहा जाता है कि जरुरत पड़ते ही ये कुछ ही बलू में हावा से बात करने लगते हैं इसके बाद ये इतनी तेजी से वार करते हैं कि दुश्मन को सम्हलने का मौका तक नहीं मिलता और जब तक दुश्मन कुछ समझे F-15 उसे पूरी तरह तबाह कर देते हैं इसी वज़ा से अमारिका ने इरान को सबक सिखाने के लिए सीरिया में अपने F-15 विमानों को तैनात कर दिया क्योंकि इरान के समर्थन वाले चुरम पंती लडाकों पर अमारिका की एड़ स्ट्राइक के बाद से ही सीरिया में इरान और अमारिका में जंग जैसी चुड़ गई है क्योंकि 24 मार्च को सीरिया में हुई अमारिकी स्ट्राइक के बाद इरान ने मोचा खोल दिया है उसने सीरिया में अमारिकी ठीकानों पर मिसाइल हमलों की चेतावनी तक दे दी जिसके बाद माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में सीरिया में इरान और अमारिका के बीच चक्राव बढ़ सकता है और इसलिए अमारिका ने इरान और उसके समर्थन वाले चुरमपंती लडाकों से निपटने की तैयारी शुरू कर दी लेकिन इस बीच इरान की मीडिया ने जो दावा किया उससे इरान और अमारिका के बीच लगी आग और भड़क सकती है खबर के मताविक अमारिका के कुछ सांसदू का मानना है कि बाइडन इरान पर बहुत नर्मी वरत रहे हैं जबकी उन्हें इरान को ऐसा सबक सिखाना चाहिए ताकि वो अमेरिकी लोगू पर हमले के बारे में सपने में भी नसोचे खबर के मताबिक बाइटन की सरकार बनने के बाद से सीरिया और इराक में अमारिकी बेस पर 83 हमले हुए जुनके पीछे इरान और उसके समर्थन वाले चुरमपंती गोट रहे जबकि बदले में अमारिका ने सिर्फ चार बड़ी स्ट्राइक को अंजाम दिया और अमेरिकी सांसदू की नराजगी की वजह भी यही है इधर चुनाव आयोग ने करनाचक में होने वाले वधानसभा चुनाव की तारिकों का एलान कर दिया दिल्ली में मुख्य चुनाव आयोग ने इसके लिए एक प्रेस कॉन्फरेंस की और बताया कि करनाटक की सभी 224 विधानसभा सीटूं पर एक ही चरण में मद्दान होगा जिसके लिए 10 मई की तारीक तै की गई है जबकि 13 मई को वोटूं की गिंती होगी करनाटक विधानसभा का कारिकाल 24 मई को खत्म हो रहा है इसी भी चुनाव आयोग ने पंजाब की जलंधर लोगसिवा सीट पर उप्चिनाव की तारीक का एलान कर दिया वहाँ पर 10 मई को वोटिंग होगी और नतीजे 13 मई को आएंगे कॉंग्रिस की भारत जोडो यात्रा के दौरान दिल का दौरा पढ़ने से जलंधर के कॉंग्रिस सांसत संतोक सिंग चौधरी का निधन हो गया था जिसके बाद इस सीट पर उप्चिनाव करवाय जा रहा है इस सीट से वो कॉंग्रिस के टिकेट पर 2014 और 2019 में चिनाव जीते थे उधर पर्श्चिमी मीडिया ने दावा किया कि पुतेन प्रशांत मासागर में अमरीकी तट के पास परमानू पंडुब्यों का बेडा तैनात करने की तैयारी में है दावा ये भी किया जा रहा है कि रूस उन परमानू पंडुब्यों को हमेशा के लिए वाहां पर तैनात कर सकता है ताकि अमारीका से जंग छड़ने पर रूस अपनी परमानू पंडुब्यों से उसके शेहरू में तबाही मचा सके क्योंकि यूक्रेण जंग की वज़ह से अमारीका और रूस में तनाव चरम पर पहुँँच गया है पस्चिमी मीडिया का दावा है कि रूस को रोकने के लिए अमारीका यूकरेण को हर मुमकिन मदद दे रहा है रूसी सेना को खदेडने के लिए अमेरिका ने जलन्सकी की फॉज को एक से बढ़कर एक हतियार दिये हैं। परमानु बंद दागने की ताकत रखती हैं। मिसाइलों से भी वार कर सकती है। और तो और अपने एक वार से ही ये बैलिस्टिक मिसाइल तुश्मन के जंगी जहाजों को भी तबाह करने का दम रखती है। मतलब पोतिन ने अमारेका से भीडने की पूरी तैयारी कर ली है। इदर लोकसवा सचवाले ने NCP नेता मौमद फैजल की संसत सदसिता बहाल कर दी। इसी साल 11 जन्वरी को लक्षदीब की सेशिन्स कोट ने उन्हें हत्या की कोशिश के मामले में दोशी करार दिया था। और 10 साल की सजा सुनाई थी, इस फैसले के बाद उनकी संसत सदसिता रद्द कर दी गई थी। हालकि इसी साल 25 जन्वरी को केरल हाई कोट ने सेशिन्स कोट के फैसले पर रोक लगा दी। उसके बाद भी मौमद फैजल की संसत सदसिता बहाल नहीं हो पाई, जिस पर उन्होंने सुप्रीम कोट के दरवाजा खट-कटाया। लेकिन सुप्रीम कोट में सुनवाई से पहले ही लोकसभा सचिवाले ने उनकी सदसिता बहाल कर दी। चीन किसी भी सूरत में ये नहीं चाहता कि ताइवान और अमारिका के बीच नस्दी की बढ़े। इसकी वज़ा ये है कि चीन ताइवान को अपना ही हिस्सा मानता है। और पिछले कई महीनों से वो इस फिराक में है कि अपने खतरनाक जोन, घातक मिसालों और जंगी जाजों का डड़ दिखा कर ताइवान को सरेंडर करने पर मजबूर कर दे। ताकि बिना युद्ध लड़े ही ताइवान चीन के सामने घुटने टेक दे और वो उस पर कबजा जमा ले। इसके लिए चीन ने ताइवान की सीमा के नस्दीक कई हफ्तों तक मिलिटरी ड्रिल भी की थी। और कई बार उसके लड़ाकू विमानू और जंगी जहाजू ने ताइवान की सीमा में गुसपैट भी की लेकिन चीन की इन हरकतों से ताइवान जरा भी नहीं डरा। क्योंकि अमारिका ने उससे भरोसा दिया कि वो चीन के खिलाफ हर वक्त उसके साथ है। लेकिन ताइवान की राष्ट्रपती जैसे ही अमारे की यात्रा के लिए निकली चीन को एक बार फिर मिर्ची लग गई। और उसने खुलकर ये धमकी दे दी कि ताइवान का ये कदाम उत्सावे वाला है और इससे दोनु देशों के बीच तनाव चरम पर पहुँच जाएगा। लेकिन ताइवान की राष्ट्रपती पर इस धमकी का कोई असर नहीं हुआ। उन्होंने चीन की चितावनी पर जोड़दार पलटवार किया। इस वज़ा से ताइवान की राष्ट्रपती, मध्य अमेरिकी देश, ग्वाटे माला और बेलीस का भी दोरा करेंगी जो ताइवान की करीबी देशों में शामिल हैं ताकि वो अपने समर्थक देशों के साथ संबंधू को और मजबूत कर सकें। इस वीच आइसीसी ने वन डे रांकिंग जारी कर दी जिसमें विराट कोली फिर टॉप टेन खिलाल्यू में शामिल हो गए। उनके अलावा रोहित शर्मा को भी फाइदा हुआ। जबकि इससे पहले पोलांड की राष्टपती ने यूकरेन से वादा किया था कि वो अपने स्तारे मिग 29 फाइटर जेट उसे दे देंगे। ताकि रूस की सेना से मुकाबला करने में जलंस्की के जवानू को आसानी हो। माना जा रहा था कि पोलांड के इस कदम के बाद जलंस्की ने बड़ी राहत की सांस ली। क्योंकि वो अमारेका समेत कई देशों से लडाको विमानों की मांग कर रहे थे। लेकिन कोई भी उनकी गुहार सुनने के लिए तयार नहीं हुआ। लेकिन पोलांड पहला ऐसा नेटो देश बना जिसने वहां मिग 29 फाइटर जेट भेजने की हामी भाई।